गुड मॉर्निक स्टुडेंट्स मैं रवी कुमार लेक्चर कंप्यूटर साइंस जीपीसी डूंगरभूर आज की इस वीडियो लेक्चर में हम CS305 VB.net में कंट्रोल स्ट्रक्चर्स के बारे में पढ़ेंगे Normally जो प्रोग्राम का execution होता है किसी भी language के अंदर जो execution flow होता है वो top-down होता है और इसको हम बोलते हैं sequential execution कुछ विशेच परिस्थितितियों में हम इस top-down sequential execution को alter कर सकते हैं इसको change कर सकते हैं controlled structures में decision making statements आते हैं और loops आते हैं decision making statements में fast आता है if if का syntax कुछ इस तरह से रहता है if condition then फिर statements जो execute कराने जैसे इस example में हम देख सकते हैं if x equal to y then आगे comment लिखा है अपने if condition is true then अगर ये x equal to y होगा condition true होगी तब नीचे वाइल जो line है debug.rightline true ये execute होगी and if single quotes में जो आगे लिखावा है वो होता है comment flow diagram देख लिखावा है start x equal to y अगर false है तो end हो जाएगा वो true है तो जो statement से वो execute हो जाएगे अब है nesting if nesting का मतलब होता है एक के अंदर एक जसे इस example में हम देख सकते है if देख सकते है if if a dot length greater than 0 then b equal to 10 फिर इसके अंदर एक loop और कर देंगे if c is greater than 10 then b equal to 20 कर देंगे तो अगर c greater than 10 होगा तब तो b की value 20 हो जाएगी और अगर c greater than 10 नहीं होगा तो b की value 10 रह जाएगी इसमें else else statement वैसे तो optional होता है only if से भी काम चल सकता है but if में तो जब condition true होती है तब कुछ काम करवाना होता है तो वो statements execute करवाते है अगर condition false हो उस case में भी अपने को कुछ statements execute करवाने हो तो हम else काम में लेते है तो else optional है but dependent है if के ओपर यह execute होता है अगर if के अंदर जो test statement है वो false हो जाए तो condition false हो जाए जैसे देख सकते हैं if condition then statements else statements and if तो if में condition true होगी तब तो if के statements execute हो जाएगे अगर condition false होगी तो else वाले execute हो जाएगे if else का block diagram हम देख सकते है start x equal to y अगर true है तो if statement execute हो जाएगे अगर false है तो else statement execute हो जाएगे else if else if हम काम में लेते हैं अगर हमारे पास एक से ज़्यादा conditions हो तो जैसे देगे एगजामपल में देख सकते है if condition अगर condition true होगी तब तो if statement execute हो जाएगे अगर condition false होगी तो else if में आएगा और else if वाले condition को चेक करेंगे अगर यह true है तब तो इसके statement execute हो जाएगे अगर यह भी false है तब else में चला जाएगा और else statement अब इसमें हम देख सकते है कि अगर starting का जो if है उसी के अगर condition true हो गई तब if statement execute हो जाएगे और हम if से बहार निकल जाएगे else if और else दोनों execute नहीं होगे इसका हम block diagram देख सकते है start होगा x equal to 1 अगर x equal to 1 है तब तो if वाले statemented debug.rightline x execute हो जाएगा अगर यह false है तो else if में जाएगा फिर else if में check करेगा अगर condition x equal to 1 नहीं है तो फिर check करेंगे x equal to क्या है अगर 2 है अगर 2 है तब तो else if वाला execute हो जाएगा अगर 2 भी नहीं है x की value मालो 3 थी तो 1 भी false, 2 भी false तो else में चला जाएगा और end हो जाएगा तो else if हम काम में लेते हैं जब multiple conditions होती हैं हमारे पास select case multiple conditions में if else भी ले सकते काम में लेकिन conditions अगर बहुत ज़्यादा हो जाती है तो हमें बहुत बार if else, if else, if else लगाना पड़ेगा इसलिए हम क्या करते हैं select case का आम में ले लेते हैं select case का block diagram देख सकते हैं start होगा case 1 case 1 में condition check करेंगे अगर जो start के अंदर जो value आई अगर वो case 1 वाली value है ठीक अट्री हो जाएगा तो process 1 execute जाएगी, अगर case 1 वाली value नहीं आई है तब case 2 में चलेंगे अगर case 2 की value है उसके बराबर है तब तो process 2 execute हो जाएगी अगर यहाँ भी false है तो case 3 में चलेंगे इस तरह से हम आगे से आगे चलते जाएगे इसका syntax कुछ इस तरह से होता है select case और इसमें expression to test यह होता है यहाँ पर expression आएगी उसका कुछ result आएगा expression का अब जो expression का result निकलता है उसको check करेंगे case value 1 अगर value 1 के बराबर result आया है तब तो इसको execute कर देंगे अगर ऐसा नहीं है तो case 2 में check करेंगे case 2 से भी match नहीं हो तो फिर else में चलेंगे नीचे किसी से भी case 1, 2, 3, 4, 5 जितने भी है अगर किसी की value के बराबर भी expression का result नहीं आया है तो last में else है else वाला statement हम execute करा देंगे control structures में दूसरा जो type है वो loops का है loop क्यों यूज करते हैं जब या एक या एक सी ज्यादा lines का code है उसको हम repeatedly execute कराना चाहते हैं तब हम loop कामे लेते हैं तो अगर loop की condition true है जब तक की condition true चलेगी तब तक जो block है code का उस loop के अंदर वो बार बार execute होता रहेगा और जैसे condition false होगी वो loop से बाहर निकल जाएगा तो vp.net के अंदर do loop होता है for next होता है for each next होता है और while होता है सबसे पहले देखते हैं do loop the do loop command repeats the execution of a block of code for as long as condition remains true और until it becomes true ठीक है इसमें दो तरीके है while के अंदर के अंदर क्या होता है जब तक condition true है तब तक repeat होगा और until में क्या है जब तक condition true नहीं हो जाती तब तक होता रहेगा तो while में जब तक true है तब तक loop चलेगा और until में क्या है जब तक false सा तब तक चलेगा जसे true आएगा तो बंद हो जाएगा exit हो जाएगा कोड को इस तरह से रहेगा do अगर while लगाना चाहते है तो while फिर condition फिर statements exit do statements loop अगर until लगाना है तो do until condition do statements exit do statements loop while until condition यह दो तरह के सकते हैं जैसे while or do while करते हैं अब इसमें while or until starting में आ जाते हैं तब तो पहले हम condition check करेंगे बाद में नीचे के statements execute करेंगे लेकिन जैसे कि यहाँ दे सकते हैं do तो पहले statements execute कर दे हैं और condition बाद में check कर रहे हैं जैसे एक example देख लेते हैं do number equal to number plus one debug.rightline star loop until number equal to 50 तो number को हमने मालो शुरू में one से start किया है तो star print होता जाएगा कब तक होगा जब तक यह number 50 नहीं पहुँच जाता जैसे plus one होते होते 1,2,3,4,5,49 तक चलेगा 50 हो जाएगा 50 पर भी चलेगा पर जैसे until 50 आया 50 के equal हो गई वेल्यू तो यह loop से बहार निकल जाएगा इसको हम एक code से देख लेते हैं dimincr as integer incr क्या है एक integer type का variable है और cond यह एक boolean type का variable है तो loop start करते है do while incr less than 500 फिर incr में increment करेंगे one से console.rightline incr की value प्रिंट कर देंगे फिर check करेंगे if incr equal to 500 then करेंगे अगर 500 हो गया तो condition कर देंगे true और console.rightline में incr प्रिंट कर देंगे और exit do कर देंगे जैसे incr बढ़ते बढ़ते 500 पर पहुंच जाता है हम exit कर देंगे इस loop के अंदर से और loop कब तक चलेगा? until condition equal to true जबतकि condition true नहीं हो जाती है इसका ब्लोग डाइग्राम देख लेते हैं do statements loop until condition do में चलेंगे condition code check करेंगे अगर condition true है तब तो loop loop हो repeat होता रहेगा तो condition जैसे false होगी यह बहार निकल जाएगा फिर next आता है अपना for next for next repeat करता है group of statements को एक specified number of times loop के अंदर एक index चलेगा counter चलेगा एक जो बढ़ता रहेगा हमेशा इसका ब्लोग डाइग्राम देख लेते हैं for next का कुछ इस तरह से syntax रहेगा for counter start होगा और two कहां तक चलेगा end तक statements execute और next counter init condition check होगी अगर condition true है तब conditional code execute होगा फिर increment होगा और loop चलता रहेगा और जैसे condition false आती है बहार निकल जाएगा syntax कुछ इस तरह से रहेगा for counter start to end statements execute continue करना है तो continue कर देंगे statements exit करना तो exit अब continue और exit ये दोनों loops को control करने लिए statements है continue में क्या करता है कि जहां पर continue लिखा हुआ है उसके नीचे का जो block है statements का loop के अंदर अंदर वाला उसको skip कर देता है और directly increment होके वापस से start हो जाता है loop loop से बहार नहीं निकलते हैं या continue में ये याद रखना loop से बहार नहीं निकलेंगे सिर्फ continue के नीचे लिखे वे statement से उनको skip कर देंगे और directly नए वाले जो value है counter की उसके लिए loop को check करेंगे condition जबकि exit के अंदर क्या करते हैं जैसे एक्जिक्यूट होता है हम loop से बाहर निकल जाते हैं ठीक है तो ये याद रखना है exit में loop से ही बाहर निकल जाते हैं जबकि continue में loop से बाहर नहीं निकलते हैं continue में सिर्फ continue के नीचे वारे statements है उनको हम execute नहीं करते हैं उनको skip कर देते हैं एक example से हम समझ सकते हैं जैसे हमने module बनाया loops नाम से उसमें subman एक variable बनाया dim as byte byte type का एक small a variable बनाया for loop execution यह हमने comment लिखा है single quote में for loop execution for a equal to 10 to 20 step 1 ठीक है तो a है जो अपना counter है वो 10 से start होगा 2 कहां तक चलेगा 20 तक और step 1 कितने से increment हो रहा हर बार 1 से 10, 11, 12, 13, 14 अगर हम ज़्यादा 2 से step कराना चाहते हैं तो plus 2 करते रहेंगे 10, 12, 14, 16 अशे तो कितने भी step ले सकते हैं 1, 2, 3 कितना भी जितने गज़ टे करेंगे और 5 का करते हैं तो 10 के बाद में 15 आएगा फिर 20 आजाएगा सीधे फिर अगर condition true होती है तो console.rightline value of a print हो जाएगा next control.readline and sub and module output इसा आएगा 10, 11, 12 वह से लेके 20 दाएगे उसके बाद में next आता है 4 each next तो 4 next तो क्या होता है एक counter के साथ में चलता है 4 each में क्या होता है एक area होता है उसकी जितने भी elements हैं उनके लिए हम चलाते हैं हरे के लिए each तो प्रते एक element के लिए चलाएंगे एक के area के elements के लिए जैसे इसको एक example से हम समझते हैं module loops sub main dim an array as integer an array नाम का एक array बना दिया उसमें 1, 3, 5, 7, 9 ये odd numbers हैं हमने डाल रखें 5 number डाले हमने इसमें 5 items हो गए इसमें dim area item as integer तो array item हमने एक variable बना लिया integer type का और एक comment लिखा है displaying the values for each loop लगाएंगे for each array item in an array for each array item हो गया अपना एक variable in an array हो गया array का नाम console.write line और bracket के अंदर array item जो हमने बनाया उसका नाम डाल दिया next console.readline इसका output आएगा 1, 3, 5, 7, 9 तो हर एक element के लिए हम चला रहे हैं आपर फिर आता while loop while loop execute करता है series of statements को जब तक की given condition अवो true है while condition अगे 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 काउंटर के लिए लूप को चेक करेगा condition और अगर यह false हो जाती है तो loop से बाहर निकल जाएंगे example से समझ सकते है module बनाया loops नाम से sub main dim a as integer equal to 10 तो small a एक variable बनाया integer type का जिसमें value डाली है 10 single quote में while loop execution comment बना दिया while a is less than 20 अगर a है वो 20 से चुटा है तो a 10 से चुटा है तो value of a प्रिंट कर देंगे फिर a equal to a plus 1 कर देंगे and while करेंगे तो यह एक बार counter है वो हर एक बार एक एक से increment होता जाएगा और यह चलता जाएगा तो यह loop चलेगा 10 से लेके 19 तक क्योंकि less than 20 किया ना 19 तो print कर दिया जैसे 19 के बाद में a equal to a plus 1 20 हुआ फिर condition check किया तो 20 तो 20 किसे छोटा है नहीं बराबर है इसलिए 20 आपर print नहीं होगा इसलिए 19 तक चलेगा फिर जैसे कि हमने पहले भी एक देखा कि loop control statements है वो दो तरह के है loop control statements क्या करते है नोर्मरी loop का जो execution का तरीका होता है उसको change कर देता है तो exit क्या करता है terminate कर देता है loop को या फिर exit को जब लगाते है select case के अंदर तो select case statement को execute कर देता है और continue क्या करता है skip करता है remainder of its body को तो exit और continuum loops में भी लगा सकते है और select case में भी लगा सकते है Thank you